जय हेंद प्रिवियस लेक्च्छर में हमने अटॉमिक नंबर और अटॉमिक मास नंबर देखा था वीडियोज को बार बार देखते रहें आज हमारा टॉपिक है यहाँ पर symbols of element symbols of element अब किसे element के जो symbols है उन्हें modern times में I.U.P.A.C. ने prescribe किया है I.U.P.A.C. I. International U. Union P. Pure A. Applied and C. Chemistry I.U.P.A.C. International Union of Pure and Applied Chemistry I.U.P.A.C. ने हमें symbols of element दिये हैं वो कहता है symbol of element may be first alphabet symbol of element may be first alphabet और first and second alphabet पहला alphabet होना चाहिए symbol या पहला या दूसरा alphabet होना चाहिए और first and any other prominent alphabet वो कहता है कि या तो first और कोई भी उसके साथ prominent alphabet होना चाहिए from English और Latin language तो मेरे जो definition है वो अभी तुमारे दिमाग में आई नहीं है पर हाँ धीरे धीरे समझ में आएगा तो symbols of element may be first alphabet मैंने लिखा है hydrogen तो hydrogen का symbol H boron symbol B carbon C nitrogen N oxygen O fluorine F phosphorus P sulfur S uranium U तो आपने देखा जितने भी elements थे सभी elements के symbol में कौन सा आया पहला alphabet तो symbols of element may be first alphabet symbols of element may be first alphabet तो पहला alphabet और और first and any first and second alphabet sorry symbols of element may be first alphabet first alphabet first and second alphabet तो ये तो पहला alphabet का example था hydrogen का पहला alphabet H oxygen का पहला alphabet O boron का पहला alphabet B carbon का पहला alphabet C to symbols of element may be तो symbols of element may be first alphabet or may be first and second alphabet hebýkrk हीलियum हीलियum का симbol He लिथियं लिथियुम का симbol L.I. Beryllium Beryllium का सिंबॉल B.E. Neon सिंबॉल N.E. Aluminium सिंबॉल A.L. Silicon सिंबॉल ऐसा है तो ये जो सिंबॉल से पहला और दूसरा अलफाबेट है तो सिंबॉल सॉफ ऐलिमेंट मेबी फिर्स्ट अलफाबेट और मेबी फिर्स्ट एंड सेकंड तो इस बार फिर्स्ट और सेकंड अलफाबेट दोनों साथ में हैं S और I ठीक है दो अलफाबेट Silicon के लिए A.L. या आगया Aluminium के लिए N.E. आगया Neon के लिए B.E. आगया Beryllium के लिए So, Symbols of Elements May be First Alphabet एक होना चाहिए और May be First and Second Alphabet तो First or Second होना चाहिए और May be First and Any Other Prominent Alphabet First and Any Other Prominent Alphabet Magnesium Magnesium का Symbol क्या है M.G. तो पहला Alphabet तो ले लिया And Any Other Prominent और Any Other Prominent में यहां पे हमने G लिया क्लोरीन C.L. First Alphabet तो ले लिया C. पर Any Other Prominent के लिया L. सेकेंड नहीं था क्रोमियम C.R. Zinc Z.N. आरसेनिक A.S. तो आप देख सकते हो यहां पे जो Symbols से लिखे हैं वहां पहला Alphabet है पर दूसरा नहीं है Any Other Prominent Alphabet तो वापस देखते हैं Symbols of Elements May be First Alphabet जैसे कि यहां पे Only One May be First Alphabet और May be First and Second Alphabet और May be First and Any Other Prominent Alphabet फ्रॉम इंगलिश और Latin Language तो यह English भाषा से या Latin भाषा से होने चीए From English और Latin Language चीए है या तो इंगलिश भाषा से या तो लाटिन भाषा से होने चीए हैं हमें नट्रियम हैं सर नट्रियम का सिम्बॉल एने पर आज हम एने किस के लिए यूज करते हैं सोडियम तो सोडियम के लिए जो सिम्बॉल आया है एने वो लैटीन भाशा से आया है लैटीन भाशा का शब्द क्या था नैट्रियम केलियम सिंबॉल के पर आप जानते हैं के सिंबॉल किसके लिए यूज होता है पोटैशियम तो पोटैशियम के लिए के पर के सिंबॉल ये हमारे लिए Latin भाशा से आया that is केलियम क्यूपरम सी यू और सी यू सिम्बॉल है कौपर के लिए कौपर के लिए जो शब्द यूज किया गया ठीक है? उसका सिम्बॉल है सी यू और सी यू जिस वर्ड से आया वो वर्ड है क्यूपरम फेरं एफी और एफी यानि आयन आरजंटेनम यानि एजी एजी यानि सिल्वर तो सिल्वर के लिए सिम्बॉल एजी पर एजी ये सिम्बॉल पहुचा है फ्रम दे वर्ड आरजंटेनम तो ग्रीक या लैटिन भाशा से कुछ वर्ड से लिए गए उनके सिंबॉल को यूज किया गया यहाँ पे औरम, AU, AU, गोल्ड के लिए आप देख सकते हैं फिर्स्ट अल्फाबेट, फिर्स्ट अंड फिर्स्ट अंड अदर प्रॉमिनेंट अल्फाबेट, हईड्रागाइरम यहाँ पे देखो पहला अल्फाबेट लिए और छटा अल्फाबेट लिए, फिर्स्ट अंड इन्ड अंड अदर प्रॉमिनेंट अल्फाबेट, HG, हईड्रागाइरम, HG, HG सिंबॉल यूज किया फोर mercury, wolf form W symbol use किया, for the element tungsten यहाँ पे SB यहाँ आगे आपके लिए यहाँ पे anti-money के लिए PB plumbum यहाँ आगे आपके लिए और stannum SN यहाँ आपके लिए stannum SN काई के लिए टीन, पहला और चौथा अल्फाबेट plumbum, पहला और पाँचवा अल्फाबेट, plumbum, for a lead stebium SB, anti-money पहला और चौथा तो यह सारे शब्द यह Greek या Latin भाशा से हैं इनही के symbols को use किया, कुछ elements को denote करने के लिए तो या तो symbol Greek या symbol अंग्रेजी भाशा से आएंगे पर हमेशा may be first alphabet और may be first and second alphabet और may be first and any other prominent alphabet from English और Latin language, तो once again IUPAC ने International Union of Pure and Applied Chemistry ने यह symbols से दिये थे और यह symbol में कहते हैं वो कि symbol या तो पहला alphabet होना चाहिए पहला या दूसरा होना चाहिए या पहला या कोई तो भी prominent होना चाहिए इधर फ्रॉम इंग्लिश लैंग्विज और फ्रॉम लैटीन लैंग्विज दो बार वीडियो जरूर देखें लेट्स कंटिनिव अभी हमने modern symbol of elements देखा था जहां पे symbol में पहला alphabet पहला या दूसरा alphabet पहला या कोई तो भी prominent alphabet इधर फ्रॉम इंग्लिश और लैटिन लैंग्विज देखा था ये modern था लेकिन अभी Dalton symbol of element है और Dalton symbol of element यानि scientist Dalton ने दिये हुए symbol इन्हे old symbols कहते हैं 200 साल पहले इन elements के symbol दिये गए थे 200 years पहले ये symbols दिये गए थे old symbol inconvenient है यूज करने के लिए modern time में हम इसे use नहीं करते हैं आईए देखते हैं circle circle में एक dot ये symbol है hydrogen का circle circle में dot hydrogen completely black circle अगर है तो ये symbol है carbon vacant circle आपको दिख रहा है oxygen circle में inverted y निकाला हुआ है ultra y that is phosphorus circle में plus का sign है this is the symbol for sulfur circle में आय निकाला हुआ है iron circle में c निकाला हुआ है copper l लिखा हुआ है lead s लिखा हुआ है silver g है और dotted lines है that is gold और चारो साइट से छोट छोटे dots है तो this is the symbol for mercury all these symbols are old symbols of element और इन old symbols को scientist डाल्टन ने दिये थे इसलिए इसे डाल्टन सिंबॉल of element डाल्टन सिंबॉल of element या old symbol of elements कहते हैं आये देखते हैं एक बार फिर से dot hydrogen थोड़ा magnify किया पूरा dark है carbon blank है oxygen ultra y inverted phosphorus plus sulfur i iron c copper l lead circle में है सारे s silver g है shaded dots है gold और छोट छोटे dots है that is mercury उसी प्रकार से modern में मैंने कहा था कि अगर पहला alphabet है जैसे कि hydrogen h, boron b, carbon c symbol of element maybe first alphabet आगे कहेगा और maybe first and second alphabet helium, h e, lithium, beryllium, b, neon, any first and second alphabet और first and any other prominent faster रहेगा और कोई भी एक prominent either from English और latin language तो यह latin language के ferum, fe किसके लिए iron cuprum, cu काई के लिए copper केलियम, k किस लिए potassium, natrium, na काई के लिए sodium तो यह दो प्रकार के symbol थे old symbol and modern symbol प्रखड़ रफे